हम एक्सरसाइज 1.2 से कोशन नमबर 3 को सॉल करेंगे find the LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorization method और हम सॉल करेंगे सब कोशन नमबर 2, 17, 23 and 29 सबसे पहले हम understand करते हैं कि prime numbers मतलब कौन से numbers तो ये वो सारे numbers होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं जिसे 2, 3, 5, 7, 11, 13 ये वो सारे numbers है जो सिर्फ और सिर्फ अपने ही टेबल में आते हैं उसी numbers को कहा जाता है prime numbers और हमें करना है prime factorization इसका मतलब हमें ये numbers को reduce करना है by using the prime numbers तो चलिए सबसे पहले हम 17 के prime factors को calculate करते हैं यहाँ पर एक straight line को अच्छे से prepare कर लेता हूँ मैं अब हम सोचेंगे कि 17 किस के table में आएगा तो obviously 17 जो है वो सिर्फ और सिर्फ 17 के table में ही आएगा क्योंकि 17 एक prime number है तो 17 सेवन्टीन बनजा 17 और prime factors of 17 क्या हो गए 17 बनजा 17 अब वैसे ही हम 23 के prime factorization करते है और उसके prime factors को calculate करते है तो 23 भी जो है वो भी एक prime number है तो सिर्फ 23 के table में ही आएगा 23 बनजा 23 तो prime factors of 23 क्या हो गए 23 बनजा 23 अब हम calculate करते है 29 के prime factors 29 के prime factors तो 29 बंजा 29 क्योंकि 29 प्राइम नंबर है सिर्फ और सिर्फ 29 के table में 29 आ सकता है तो prime factors of 29 और 29 बंजा 29 अब हम calculate कर लेते हैं LCM और HCF वो ही हमें calculate करने के लिए पूछा गया है तो हम लिखते हैं यहाँ पर LCM for 17,23,29 LCM हम कैसे calculate करते हैं तो सारे numbers को लिखना है सिर्फ repetition नहीं होना चाहिए सिर्फ repetition नहीं होना चाहिए मतलब हम देख सकते हैं यहाँ पर 17 multiplied by 1 लिखेंगे 23 जो है वो एक भी बार नहीं आ है तो यहाँ पर हम 29 को लिखेंगे ओके सबसे पहले multiply करते हैं 17 multiplied by 23 मैं यहाँ पर एक rough face को create कर देता हूँ ओके तो मैं यहाँ पर करूँगा 17 multiplied by 23 या मैं इस तरीके से भी इसको लिख सकता हूँ 23 multiplied by 17 तो 23 multiplied by 17 multiplication के बाद में डोट जेट है तो हम यहाँ पर एक 0 रख देंगे 1 3s are 3, 1 2s are 2, 7 3s are 21, 1 यहाँ पर और 2 पर कहरी किया 7 2s are 14 और 14 plus 2 gives 16, 0 plus 1 is 1, 3 plus 6 is 9 और 2 plus 1 है 3, यहाँ पर आ चुका है 391, अब 391 multiplied by 29 करना है multiplied by 29 तो चलिए करते है 391 multiplied by 29 दो डिजित है मतलब यहाँ पर हम 0 रख देंगे 2 1s are 2, 2 9s are 18, 2 3s are 6, 6 plus 1 is 7 अब 9 1s are 9, 9 9s are 81, 9 3s are 27 और 27 plus 8 हो जाएगा 35 ओके तो 0 plus 9 is 9, 2 plus 1 is 3, 8 plus 5 is 13 और 7 plus 1, 8 8 plus 3 is 11 तो 11,339 हमारा LCM है 11,339 हमारा LCM है ऐसे हम HCF को calculate कर लेते हैं तो HCF for 17,23,29 HCF मतलब common factors होने चाहिए दोनों तीनों नंबर में तो यह 1 इधर है 1 इधर भी है 1 इधर भी है बाकी इसा कोई भी नंबर नहीं है जो common आता हो तो HCF of 17,23,29 is 1 हमने answer को calculate कर दिया है LCM is 11,339 and HCF is 1 यह simple सा calculation I hope आपको understand हुआ होगा अच्छे से ठीक है students हम मिलेंगे हमारी next video में